आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कच्चे केले से बनने वाली बहुत ही tasty sabzi की recipe. एक बार मेरे बताए गए तरीके से ये sabzi ज़रूर बनाकर खाएं, ये आपकी favourite हो जाएगी। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर तीन कच्चे केले लिए हैं। इनको वॉश करके इस तरीके से इनमें कट लगा देंगे। इस तरीके से कट लगाने से जब हम इनको बॉईल करेंगे तो बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी बॉईल हो जाएंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने तीनों कच्चे केले को कट लगा दिया है। तो चलिए अब हम इनको एक कुकर के अंदर डाल देते हैं। थोड़ा सा हमने पानी डाल दिया है और अब कुकर का ढक्कन लगा देंगे और उसको गैस के ऊपर रख देंगे। हाई फ्लेम पर हम एक सीटी लगाएंगे। एक सीटी से ज़्यादा इसके अंदर ना लगाएं। जब एक सीटी आ जाए तो फ्लेम को ऑफ कर दें और जब तक प्रेशर खुद से रिलीज़ नहीं हो जाता ढक्कन नहीं खोलना है। तो यहाँ पर हम एक सीटी के आने का वेट करते हैं। यहाँ पर सीटी आ चुकी है और प्रेशर खुद से रिलीज़ हो चुका है। तो हम चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कच्चे केले अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। अगर आपको चेक करना है तो आप एक फोक की या फिर नाइफ़ की हेल्प से चेक कर सकते हैं। तो चलिए ठंडे हो जाने का वेट करते हैं। कच्चे केले यहाँ पर ठंडे हो चुके हैं। तो चलिए इनको पील ऑफ कर लेते हैं। हमने कट लगाया था तो इसलिए हाथों की हेल्प से ही इस तरीके से पील ऑफ हो जाएंगे, हमें नाइफ़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो तीनों कच्चे केले के छिलके हमने उतार दिए हैं। इन छिलकों से भी बहुत tasty sabzi बनकर तैयार होती है, तो इनको यूज़ करें, इनको फेंके नहीं। तो चलिए यहाँ पर हम तीनों कच्चे केले को इस तरीके से कट कर लेते हैं। अगर आपको इनके पराठे बनाने हैं तो आप इनको मैश कर लीजिए, जैसे आलू के पराठे बनाने के लिए करते हैं, और sabzi बनानी है तो इस तरीके से कट कर लीजिए। तो यहाँ पर तीनों कच्चे केले हमने कट कर लिए हैं। तो अब हमने एक पैन में एक टेबलस्पून ऑयल लिया है, दो हरी मिर्च डालेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग, आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच साबुत धनिया, एक चौथाई चम्मच सौंफ, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, डेढ़ चम्मच यहाँ पर हम धनिया पाउडर डाल रहे हैं, ये छोटी चम्मच है। अब हम इन सारे मसालों को एक बार अच्छे से इस तरीके से ऑयल में पका लेंगे ताकि इनका कच्चा टेस्ट निकल जाए। आधा चम्मच यहाँ पर हम गरम मसाला पाउडर डाल रहे हैं और अब हमने जो एक कच्चे केले कट करके रखे हैं इनको डाल देते हैं। तो चलिए कच्चे केले हमने डाल दिए हैं। अब इसके अंदर हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और एक मैंने यहाँ पर बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है, एक छोटे साइज़ का टमाटर है, सीड्स मैंने इसके निकाल दिए हैं। तो चलिए अब हम ये टमाटर और कच्चे केले को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाला हर जगह कच्चे केले पर कोट हो जाए। तो हल्के हल्के हाथों से इनको मिक्स कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से कोट हो चुका है। एक से डेढ़ मिनट के लिए यहाँ पर इनको फ्राई कर लीजिए। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। फिर से इनको मिक्स कर लेते हैं।
एक मिनट के लिए यहाँ पर इसको पका लेंगे और बहुत ही लाजवाब sabzi बनकर तैयार है। ये sabzi सभी को बहुत पसंद आती है। एक बार इस तरीके से इसको बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको आज की recipe पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।